नमस्कार, मैं हूं suresh kumar eklavya और आप देख रहे हैं हिंदुस्तान न्यूज एंड टिप्स। आज चीन पड़ोसी पाकिस्तान के जिस ग्वादर बंदरगाह को विकसित कर रहा है वह कभी पाकिस्तान का हिस्सा नहीं था, बल्कि यह ग्वादर बंदरगाह भारत का हो सकता था, मगर तत्कालीन कांग्रेस सरकार ने इसको लेकर गंभीरता से नहीं सोचा। मगर उस वक्त कांग्रेस के नेता वोट बैंक की राजनीति में ऐसे उलझे थे कि उन्होंने सब कुछ जानते हुए भी ग्वादर को पाकिस्तान के हाथ में जाने दिया। यदि तत्कालीन सरकार ने ग्वादर को लेकर भविष्य के हिसाब से सोचा होता तो पाकिस्तान इस पर कभी काबिज नहीं होता। हालांकि इस समय पाकिस्तान ने इस पोर्ट को चीन को चालीस साल के लिए किराए पर दे दिया है, जिससे भारत को इससे थोड़ी मुश्किल महसूस हुई है। मगर इसकी काट निकालने के लिए भारत ने अब यहां से एक सौ सत्तर किलोमीटर दूर ईरान में नया बंदरगाह विकसित करने का काम शुरू कर दिया है। भारत के इस कदम को ग्वादर पर चीन के कदम का काउंटर माना जा रहा है। एक बात यह भी कही जा रही है कि भारत की थोड़ी सी राजनीतिक चूक से ही ग्वादर भारत के पास से निकल गया और पाकिस्तान के हिस्से में चला गया। ग्वादर जिस इलाके में स्थित है उसे मकरान कहा जाता है। इतिहास में इस इलाके का जिक्र है। तीन सौ पच्चीस ईसा पूर्व में जब सिकंदर भारत से वापस यूनान जा रहा था, तब रास्ते में वह ग्वादर पहुंचा। सिकंदर ने सेल्यूकस को यहां का राजा बना दिया। तीन सौ तीन ईसा पूर्व तक यह इलाका सेल्यूकस के कब्जे में रहा। तीन सौ तीस ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने हमला करके इस इलाके को अपने कब्जे में ले लिया। सौ साल तक मौर्य वंश के पास रहने के बाद दो सौ दो ईसा पूर्व में ग्वादर पर ईरानी शासकों का कब्जा हो गया। सात सौ ग्यारह में मोहम्मद बिन कासिम ने हमला कर इस इलाके को अपने कब्जे में ले लिया। इसके बाद यहां बलोच कबीले के लोगों का शासन चलने लगा। पंद्रहवीं सदी में पुर्तगालियों ने वास्को डिगामा के नेतृत्व में यहां हमला किया। मीर इस्माइल बलोच की सेना से पुर्तगाली पार नहीं पा सके, लेकिन पुर्तगालियों ने ग्वादर में आग लगा दी। सोलहवीं सदी में अकबर ने ग्वादर को जीत लिया। अठारहवीं सदी तक यहां मुगल राजाओं का राज चलता रहा। यहाँ कलात वंश के लोग मुगलों के नीचे शासन करने लगे। भारत में जब भी चीन और पाकिस्तान की एक साथ बात होती है तो ग्वादर पोर्ट का जिक्र जरूर होता है। चीन पाकिस्तान के इस बंदरगाह को आर्थिक गलियारे की अपनी नीति के तहत विकसित कर रहा है। विदेश नीति के जानकार कहते हैं कि भारत को घेरने की चीनी नीति में ग्वादर का अहम रोल है। ग्वादर पोर्ट की भौगोलिक स्थिति भारत को घेरने के लिए एकदम मुफीद है। लेकिन भारत यहां से एक सौ सत्तर किलोमीटर दूर ईरान में चाबहार बंदरगाह को विकसित कर रहा है। भारत के इस कदम को ग्वादर पर चीन के कदम का काउंटर माना जाता है। लेकिन ग्वादर उन्नीस सौ अट्ठावन तक पाकिस्तान का हिस्सा नहीं था। कहा जाता है कि भारत की थोड़ी सी राजनीतिक चूक की वजह से ग्वादर पाकिस्तान का हिस्सा बन गया। भारत और ओमान के संबंध अच्छे थे, इसलिए पाकिस्तान को लगता था कि ओमान ग्वादर को भारत को सौंप सकता है। ऐसे में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री फिरोज शाह नून ओमान के दौरे पर गए और ओमान के सुल्तान के साथ करीब तीन बिलियन डॉलर की रकम से ग्वादर का सौदा कर लिया। आठ दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठावन को ग्वादर पाकिस्तान का हिस्सा बन गया। उसे मकरान जिले में तहसील का दर्जा दे दिया गया। लोगों का कहना है कि ओमान के सुल्तान ने ग्वादर के इलाके को भारत को सौंपने या बेचने की इच्छा जाहिर की थी, लेकिन भारत सरकार का मानना था कि भारत से लगभग सात सौ किलोमीटर की दूरी पर स्थित एक जगह को पाकिस्तान से बचाए रखना मुश्किल काम होगा, इसलिए ओमान ने पाकिस्तान को ग्वादर पोर्ट बेच दिया। हालांकि पाकिस्तान जल्दी इस पोर्ट पर कुछ ज्यादा नहीं कर सका। पाकिस्तान ने उन्नीस सौ तिरानवे में इस पोर्ट से काम लेना शुरू किया। इलाके का तेज विकास दो हज़ार दो से शुरू हुआ, जब ग्वादर से कराची हाईवे बनने की शुरुआत हुई। दो हज़ार तेरह में चीन और पाकिस्तान के बीच हुए समझौते में पाकिस्तान ने चालीस साल के लिए ग्वादर पोर्ट को चीन को किराए पर दे दिया है। वहीं भारत ने इस कदम की काट निकालने के लिए ग्वादर से एक सौ सत्तर किलोमीटर दूर ईरान के चाबहार पोर्ट को विकसित करने का फैसला किया है। अमेरिका ने ईरान पर लगाए आर्थिक प्रतिबंधों से चाबहार पोर्ट को अलग रखा है, लेकिन अगर ये आर्थिक प्रतिबंध और सख्त हुए तो इनकी जद में चाबहार पोर्ट भी आ सकता है। ऐसा हुआ तो ग्वादर के काउंटर में विकसित किए जा रहे चाबहार पोर्ट के लिए यह एक झटका साबित होगा। उन्नीस सौ सैंतालीस में अंग्रेजों ने भारत छोड़ा तो भारत और पाकिस्तान दो अलग अलग देश हो गए। मकरान पाकिस्तान में शामिल हो गया और उसे जिला बना दिया गया। ग्वादर का स्वामित्व अभी भी ओमान के पास ही था। हालांकि ग्वादर के लोगों ने पाकिस्तान में मिलने के लिए आंदोलन करना शुरू कर दिया था। उन्नीस सौ चौवन में पाकिस्तान ने ग्वादर में बंदरगाह बनाने के लिए अमेरिका के साथ बात शुरू की। अमेरिकी जियोलॉजिकल सर्वे ने ग्वादर का भी सर्वे किया था। इस सर्वे से पता चलता है कि ग्वादर को डीप सी पोर्ट यानी पानी के बड़े जहाजों के अनुकूल बंदरगाह बनाने की सही परिस्थितियां हैं। आशा है दोस्तों वीडियो पसंद आएगा। आपसे शीघ्र भेंट होगी, तब तक के लिए अनुमति दीजिए। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, वंदे मातरम।